ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगा। वेल, यही कुछ गाना है जो Jimmy Uso आज गा रहे होंगे, जो उनके साथ smackdown के एपिसोड में हुआ, क्योंकि <laughs> जब रोमन रेंस की ज़रूरत थी रोमन रेंस नहीं आए Jimmy Uso के लिए। तो क्या हुआ आज smackdown के एपिसोड में, किस तरीके से Edge ने एक ट्रैप का बहाना लेके खुद ही ट्रैप में फंसा दिया ये समोअन फैमिली को, ये जो स्टोरी लाइन चल रही है उनकी रोमन रेंस के साथ। तो शो के बारे में पूरी बात होगी। Last man standing match था, कुछ सरप्राइज भी शो से देखने को मिला जब Zelina Vega आ गई smackdown के एपिसोड में। तो पूरे शो के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, कैसा smackdown का एपिसोड था, अच्छा था बुरा था, वो सारी बातें आपको करना है। हर बार की तरह वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना। अब सबसे पहले जो शो की स्टार्टिंग है, जब रोमन रेंस होते हैं शो पर तब रोमन रेंस स्टार्ट करते हैं। अब अगर Edge आ गए तो भैया फिर Edge ही करेंगे, ये हमको यूजुअली WWE का पैटर्न देखने को मिलता ही है और Edge ने आज ऐसा ही किया। Edge आते हैं, कहते हैं कि 10 साल पहले जब वो रिटायर हुए थे तो 10 साल बाद जब वो वापस आए तो रेसलमेनिया में उनकी वो कहानी पूरी होनी चाहिए थी जब वो यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीतते, लेकिन वो चीज़ हो नहीं पाई और जो उनका डर था डैनियल ब्रायन का मैच में बीच में आने का, वो ही उनको ले गया। लेकिन वो कहते हैं अगर ये 2006 वाला Edge होता तो आज मैं यहाँ पर कोई एक्सक्यूज़ बना रहा होता, लेकिन ये दो हज़ार एक, दो हज़ार, हाँ, दो हज़ार इक्कीस वाला Edge है, इसलिए मैं कोई एक्सक्यूज़ नहीं बनाऊंगा। और इसलिए वो यहाँ पर सारी बातें कर रहे होते हैं कि कैसे रोमन रेंस को भी पता है कि Edge मेरे को हरा सकता है। और इसके लिए एक फ़ोटो दिखाते हैं जहाँ पर वो याद है ना आपको, वो स्टील चेयर के डंडे के साथ उन्होंने सबमिशन होल्ड में रोमन रेंस को फंसाया होता है। वो कहते हैं भाई बंदे की आंखें देखो, यहाँ पर मेरी आंखें देखो और इसकी आंखें देखो, इसकी आंखों में डर है और मेरी आंखों में वो एंगर है, वो इंटेंसिटी है जो कि रोमन रेंस को हराने के लिए काफ़ी है। तो ऐसा कह के यहाँ पर वो प्रोमो कट करके चले जाते हैं और ये कहते हैं कि भाई Money in the bank में रोमन रेंस का कोई चांस बचता नहीं है। बैक स्टेज पॉल हेमन और Jimmy Uso होते हैं और Jimmy Uso सवाल कर रहे होते हैं कि भाई ये कहाँ है, ये ये बकवास क्या क्या कर रहा है हमारे रोमन रेंस के बारे में भी जाके इसे फेरते हैं। लेकिन पॉल हेमन इसका कुछ आंसर नहीं करते। लेकिन शो पर धीरे धीरे जैसे चीज़ें प्रोग्रेस होती हैं हमको रोमन रेंस का सीन भी समझ में आता है। लेकिन उससे पहले था यहाँ पर एक interesting tag team match, Big E and Shinsuke Nakamura versus Apollo Crews and King King Corbin, sorry Baron Corbin का। और Baron Corbin तो भाई बिल्कुल दिवालिया हो गए, जैसे होता नहीं है, जैसे अक्षय कुमार का हाल हो गया था वो लक्ष्मी चिटफंड में पैसा डालने के बाद, वैसा हाल हो गया है यहाँ पर Baron Corbin का, क्योंकि उनका क्राउन जा चुका है, उनकी इन्वेस्टमेंट में उनको तगड़ा नुकसान हो चुका है। और आज जब मैच चल रहा था तो डिस्ट्रैक्शन के लिए हमको क्या देखने को मिलता है, जो कॉर्बिन की मर्सिडीज है वो भी निकल ली, मतलब अब उनके हाथ से वो भी जा चुकी है। तो कॉर्बिन इस समय डिस्ट्रैक्ट हो गया। बस भैया कॉर्बिन का इस समय ऐसा गिमिक हो गया है, किंग से अब वो बिल्कुल भिखारी बन चुका है और इसलिए उनको आज जो है इस मैच में हारना पड़ जाता है। और इस तरीके से अपोलो और कॉर्बिन वाली जो टीम है वो हार गई, कॉर्बिन को यहाँ पर जो है पिनफॉल लेना पड़ा। तो आने वाले टाइम में जो कॉर्बिन के गिमिक के साथ होने वाला है वो कुछ बहुत ही अलग होगा। और मैं आपको ये बता देता हूँ कि नेक्स्ट वीक के लिए कॉर्बिन और नाकामुरा का मैच होने वाला है, जो जीतेगा वो Money in the bank के मैच के लिए क्वालिफाई करेगा। Let's see यहाँ पर कॉर्बिन के हमको दिन क्या देखने को मिलते हैं।
इसके बाद हमको बेली देखने को मिलती है जो कि अगेन बात कर रही होती है कि कैसे उन्होंने फिर से बियांका ब्लेयर को पिन कर दिया, वही उनके लिए एक तरह से वो फिर से SmackDown वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए लड़ना चाहती हैं। बियांका ब्लेयर आती है, वो कहती हैं हर बार मैं तुम्हारे ये ड्रामे सुन सुन के थक चुकी हूँ, इसको फाइनली सेटल करते हैं। और वो ये कहती हैं कि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ऑफिशियल्स अलाउ करेंगे तो मैं तुमको चैलेंज करती हूँ I quit match के लिए money in the bank pay per view के लिए, जिसके बाद बेली इसको एक्सेप्ट कर लेती है। और गाइस ये जो मैच है ये ऑफिशियल भी हो चुका है money in the bank pay per view के लिए। दोबारा से इनका मैच हो रहा है, ऑब्वियसली होगा ही क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू के पास दूसरा कोई अपोनेंट है नहीं, तो इस मैच से हमको काम चलाना पड़ेगा। लेकिन हाँ, ये डब्ल्यू डब्ल्यू ने सही जरूर किया कि स्टिपुलेशन जरूर डाल दी, वरना वो रिपीट मैचेस के साथ तो भाई बहुत ही ज़्यादा बकवास हो जाता सीन। इसके बाद हमको देखने को मिलता है शो के ऊपर शायद सबसे कमाल की चीज़, last man standing match Kevin Owens versus Sami Zayn. भाई एक तो ये मैच लंबा चला और यूजुअली जब मैच लंबा चलता है तो हम बोलते हैं यार क्या खींच दिया मैच, लेकिन इस मैच से आप बिल्कुल भी ऐसा नहीं बोलोगे। क्या कमाल कमाल के स्पॉट थे, टेबल के ऊपर टेबल, उसके ऊपर केविन ओवंस। इसके अलावा हम लोगों ने देखा क्या पावर बॉम्ब की झड़ी उन्होंने लगा दी, क्या हेलुआ केक की झड़ी लगा दी सैमी जेन ने। कोई बंदा हारने को तैयार नहीं है, सब लेटे हुए हैं। मतलब ये मैच को मैं बोलूं क्या, आप जब इसको जाकर देखोगे नहीं आपको पता नहीं चलेगा मैच कितना कमाल का है। दोनों सुपरस्टार्स ने पूरी जान लगा दी। एक मोमेंट पर तो ऐसा लगा कि भाई केविन ओवंस इंसान नहीं है, ये कुछ अलग ही बन चुका है, इसको कितना ही मारो ये हर बार खड़े हो जाता है। और सैमी जेन इस बात से परेशान हो गए, लेकिन एंड में जैसे मैंने आपको बताया पावर बॉम्ब की झड़ी लगा दी केविन ओवंस ने, ऐसे ही उन्होंने किया, अनाउंसर टेबल पे पटका, उसके बाद उन्होंने टेबल के ऊपर पटका, उसके बाद उन्होंने पटका रिंग एप्रन के ऊपर, और उसके बाद तो भाई सैमी जेन की हालत कमर की बहुत ख़राब हो गई, खड़े नहीं हो पाया और केविन ओवंस क्वालिफाई कर गए, क्योंकि आपको पता है Money in the bank के लैडर मैच के लिए qualifying match था। तो केविन ओवंस का जो स्पॉट है अब वो पक्का हो चुका है एंड I think उनके लिए भी ये जो मैच है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि आने वाले कुछ महीनों में केविन ओवंस का फ्यूचर क्या होगा। इसके बाद हमको ऐसे देखने को मिलते हैं बैक स्टेज, और क्योंकि Paul Heyman and Jimmy Uso planning बना रहे होते हैं कि वो फंसाएंगे आज किस तरीके से एज को, क्योंकि एज जब आ जाएगा तो रोमन और जिमी ऊसो मिलके इसे पेल देंगे, ऐसा जिमी ऊसो पहले बैक स्टेज पॉल हेमन से कह रहे होते हैं। तो एज इसी बात का आंसर करते हैं, मतलब आंसर क्या करते हैं, उनको इंटरव्यू ऐसे रोक लिया जाता है। वो कहते हैं मुझे पता है मेरे लिए ट्रैप बनाया जा रहा है कि मैं जाऊंगा उसके बाद ये दोनों मुझे मारेंगे, मुझे फर्क नहीं पड़ता है ट्रैप है या फिर नहीं, मैं भी देख लूंगा भाई जो मेरे सामने दिक्कत आएगी। तो मतलब एज भी आज ऑल आउट जाने के लिए तैयार है, ये हमको इस वाले सेगमेंट से पहले ही पता चल जाता है। इसके बाद आती है सोनिया डेविल, जो कि अनाउंस करने वाली थी women's money in the bank ladder match के लिए एक पार्टिसिपेंट को, और शॉकिंग ना, नाम यहाँ पर आया जब उन्होंने अनाउंस किया Zelina Vega को, और Zelina Vega आज हमको देखने को मिली WWE के शो में। अगर आपको समझ नहीं आ रहा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि Zelina Vega कुछ टाइम पहले WWE से निकाल दी गई थी, एलिस्टर ब्लैक भी निकाले जा चुके हैं, दोनों आपस में हस्बैंड वाइफ हैं। उधर AEW में बातें चल रही हैं कि अंद्रादे Zelina Vega को लेकर आएंगे AEW में, लेकिन भाई यहाँ पर तो कुछ अलग ही ट्विस्ट आ गया कहानी में। Zelina Vega यहाँ पर आ गई और फिर से लिव मॉर्गन आती है, वो कहती है यार तुम्हारा क्या चल रहा है, तुम जिसको आते हो ऐसे ही Money in the bank के मैच में डाले, तो वो फिर से यहाँ पर Zelina Vega को चैलेंज भी कर देती हैं और उन्होंने Zelina Vega को हरा भी दिया। तो खैर जो भी है, Zelina Vega आई ज़रूर, ये चीज़ देखकर काफ़ी सारे फैंस को राहत मिलेगी, लेकिन निकाला फिर ले आए, अब ऐसा लग रहा है कि हाँ ऐसे वो WWE का ना वो पैटर्न शुरू हो चुका है, फायर करने का, उसके बाद दोबारा से हायर करने का। इसके बाद गाइस हमको देखने को मिलते हैं Seth Rollins बैक स्टेज, जो कि होते हैं एडम पियर्सन सोन्या डेविल के साथ, और कहते हैं हाँ भाई तुम्हारा क्या सीन है, तुम तो मुझे कह रहे थे कि तुम्हें ही मैच मिलेगा रोमन रेंस के साथ यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए, तुमने मेरे से प्रॉमिस किया था। सोन्या डेविल और एडम पियर्स कहते हैं भाई हमने प्रॉमिस कहाँ किया था, हमने तो कहा था कि हम कंसिडर करेंगे। Seth Rollins बहुत गुस्से में होते हैं, कहते हैं भाई मुझे क्या फर्क पड़ता है कि Edge को रॉयल रंबल जीतने के बाद वन ऑन वन मैच मिला या फिर नहीं, मेरे को मेरा मैच तो दो। तो एक सोल्यूशन पर ये आते हैं और कहते हैं कि ठीक है कोई बात नहीं, तुम्हारा नेक्स्ट वीक मैच होगा सेजारो के साथ, और अगर तुम वो वाला मैच जीत जाते हो तो तुम Money in the bank के लैडर मैच के लिए क्वालिफाई कर जाओगे। पहले तो Seth Rollins हल्के से गुस्से होते हैं, उसके बाद वही अपनी इविल लाफ करके वहाँ से चले जाते हैं। मैंने Seth Rollins को अब आराम है कि चलो भाई अगर मैच नहीं मिल रहा तो एटलीस्ट मैं लैडर मैच में तू, लेकिन भाई तुमको सेजारो से लड़ना भी है तो उसको भी जरा देख लेना। दोबारा से सेजारो और Seth Rollins होने वाला है कुल मिला के। हाँ इस बार फ्यूड के लिए नहीं है, लेकिन एक बार फिर से इनके बीच मैच होने वाला है। इसके बाद गाइस हमको देखने को मिलता है ओटिस वर्सेस एंजेलो डॉकिंस का मैच। मैच थोड़ी था भाई, ये चिपका दिया है बिल्कुल एंजेलो डॉकिंस को यहाँ पर ओटिस ने। और ओटिस का मैंने आपको नया लुक तो दिखाई दिया था अपनी वीडियो के अंदर, इस बार उनके बाल भी छोटे हो चुके हैं, दाढ़ी तो है नहीं। और जो भाई उन्होंने आज चिपकाया है, मतलब मतलब बिल्कुल ख़त्म ही कर दिया भाई ओटिस को, क्या बना दिया इन्होंने। ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे smackdown के ऊपर ना ओटिस को एक ऐसी बड़ी फोर्स दिखाएंगे और इतना बड़ा बना देंगे कि हमें लगेगा कि हाँ भैया भी किसी को भी टक्कर दे सकता है। ओटिस के अंदर वो पोटेंशियल लग रही है, क्योंकि बंदा सच में दिखता भी तगड़ा है ना, उसके मूव्स भी तगड़े दिखते हैं। तो इस तरीके से ओटिस को ईजी मतलब ओटिस ने ईजिली जो है एंजेलो डॉकिंस को इस मैच में हरा दिया। अब बात करते हैं शो के मेन इवेंट की। जैसे ही ये सीन खत्म होता है हमको बैक स्टेज से देखने को मिलते हैं पॉल हेमन और Jimmy Uso. पॉल हेमन कहते हैं कि रोमन रेंस सारे काम अपनी टर्म पे करता है और वो चढ़ा देते हैं Jimmy Uso को, कहते हैं कि वो उनको मेन इवेंट Jimmy Uso बुलाते हैं और कहते हैं कि जाओ भैया सेटल करो Edge के साथ मामला, जरा देखो उसे जाके। तो Jimmy Uso जाते हैं रिंग में, वो कहते हैं कि भाई तुम है तुम्हारे अंदर दम, मैं तुम्हें कॉल आउट करता हूँ, तुम निकल कर आओ। Jimmy Uso को ऐसा लग रहा होता है कि हाँ ये हमारा ट्रैप है, मैं जा रहा हूँ, रोमन भी मेरे साथ आएगा, Edge तो आएगा ही, फिर हम दोनों मिलकर इसे पेल देंगे। लेकिन होता क्या है, Edge आते हैं, Edge का थीम सॉन्ग प्ले होता है, Edge कहते हैं भाई तुझे भी अकल नहीं आई, तेरे भाई को तो इसने बहुत यूज़ किया, जे ऊसो को पूरे इसने साल भर यूज़ किया, तू भी पहले कह रहा था कि हाँ भैया मैं तो किसी की बिच नहीं हूँ, लेकिन अब तुझे क्या हो गया, तू भी बिल्कुल इसकी तरह होने लग गया, और तुझे क्या लग रहा है कि ये ट्रैप मेरे लिए फंसाया जा रहा है, बल्कि ये ट्रैप तेरे लिए है, क्योंकि Edge Edge जो है वो ज़्यादा स्मार्ट है जे Jimmy Uso से। Jimmy Uso की तरफ वो बढ़ने लग जाते हैं और Jimmy Uso देखते हैं इधर उधर कि हाँ भाई रोमन रेंस कहाँ है, मेरे साथ तो होगा ना वो। लेकिन रोमन रेंस कहीं पर भी नहीं थे और Edge ने आकर जो है यहाँ पर भूत उतार दिया बिल्कुल बुरी तरीके से Jimmy Uso का। उन्होंने फाइट बैक करने की कोशिश करी, उन्होंने लगाई एक सुपर किक, लेकिन उसका फायदा नहीं होता क्योंकि भाई चेयर का यूज़ करके किस तरीके से वही स्टिक का उन्होंने यूज़ किया, उन्होंने सबमिशन मूव में फंसाया, टैप आउट दो बार करवाया, स्पीयर लगाया, मतलब पूरी तरीके से उन्होंने तहस नहस कर दिया यहाँ पर Jimmy Uso को। और Roman Reigns की जब ज़रूरत थी तब Jimmy Uso के लिए वहां पर कोई भी नहीं था। और ये होता है smackdown के क्लोजिंग मोमेंट में जब हमको Edge बहुत ही ज़्यादा गुस्से में देखने को मिलते हैं, जब उन्होंने Jimmy Uso को तोड़ दिया। आज Roman Reigns शो पर कहीं पर भी नहीं थे, क्यों नहीं थे, क्या नहीं थे, खैर अब इसके बारे में कुछ नहीं पता, पता चलेगा तो मैं शायद आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर कुछ इसके बारे में डिस्कस करूंगा। लेकिन फिलहाल ये थी आज, फिलहाल ये था smackdown का एपिसोड जो कि काफ़ी एंटरटेनिंग था। बाकी अगर आपको ये वीडियो एंटरटेनिंग लगी तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.